Hello friends, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि Snapchat Account को कैसे डिलीट करें। तो अगर आप भी अपने Snapchat Account को डिलीट करना चाहते हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो वीडियो को बिना इसकी पूरा वॉच कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हाँ, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए वीडियो करते हैं स्टार्ट।
तो यहाँ मोबाइल स्क्रीन पर Snapchat दिखाई दे रहा है। इस ऐप को हम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ कॉर्नर में जो है हमारे प्रोफाइल का लोगो दिखाई दे रहा है, इस पर हम क्लिक कर लेंगे।
तो हम अपने अकाउंट में आ गए हैं। अब यहाँ कॉर्नर में सेटिंग दिखाई दे रहा है, इस पर हमें क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आप चाहे तो अपने प्रोफाइल को एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर आप चाहे तो अपना नेम चेंज कर सकते हैं, यूज़र नेम भी चेंज कर सकते हैं, बर्थडे, मोबाइल नंबर, अगर आप चाहे तो इन सबको चेंज कर सकते हैं।
यहाँ से आप ब्लॉक्ड यूज़र को भी देख सकते हैं। आपने जिन जिन लोगों को भी ब्लॉक किया है आप यहाँ से उसे चेक करके आप चाहे तो उसे अनब्लॉक भी कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको ब्लॉक यूज़र पे चले जाना है। ब्लॉक यूज़र पर आप जाएंगे तो यहाँ पर जितने भी यूज़र ब्लॉक होंगे, जितने भी फ्रेंड, वो सब लिस्ट निकल के यहाँ पर आ जाएगी। बट यहाँ पर मेरा जो है न्यू अकाउंट है, यहाँ पर कोई भी ब्लॉक नहीं है, तो यहाँ पर कुछ भी शो नहीं कर रहा है। आप चाहे तो अपने लॉगिन इन्फॉर्मेशन को भी सेफ रख सकते हैं। तो मेरा जो लॉगिन इन्फॉर्मेशन है वो ऑलरेडी मेरे डिवाइस में सेफ है। अब आप यहाँ पर चाहे तो अपने अकाउंट को लॉग आउट भी कर सकते हैं। इसके लिए नीचे है दिया गया है लॉग आउट, तो इस पर क्लिक करेंगे तो जो आपका अकाउंट है वो लॉग आउट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ऊपर दिया है डिलीट अकाउंट, तो हमें अपने अकाउंट को डिलीट करना है तो इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। तो ये क्रोम में ओपन हो रहा है। अब यहाँ पर देखिए हमें अपना यूज़र नेम डालना है। यूज़र नेम डालने के बाद हम नेक्स्ट कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर हमें अपना पासवर्ड डालना है, तो चलिए हम पासवर्ड डाल लेते हैं।
अगर आप अपने पासवर्ड को देखना चाहते हैं तो यहाँ पर जो आई जैसा सिंबल बना हुआ है, बस आपको इस पर क्लिक कर लेना है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये जो हाइड पासवर्ड है वो शो होने लगेगा और फिर से आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो आपका पासवर्ड है वो फिर से हाइड हो जाएगा।
अगर आपको अपना पासवर्ड रिमेंबर नहीं है, आप भूल चुके हैं, तो आप इसे ईजिली फिर से रिक्रिएट कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, यहाँ नीचे जो दिया है फॉरगॉट पासवर्ड, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपके नंबर पर सिक्स डिजिट का लॉगिन कोड जाएगा। बस आपको इस बॉक्स में फिल कर लेना है। तो इस कोड को फिल करने के बाद हमें नेक्स्ट कर लेना है। तो नेक्स्ट करने के बाद आप पासवर्ड फिर से रिक्रिएट कर सकते हैं। तो देखिए हमारा डिलीट अकाउंट का पेज आ गया है। यहाँ पर हमारा यूज़र नेम ऑलरेडी यहाँ पर डला हुआ है। बस यहाँ पर हमें अपना पासवर्ड डालना है। तो चलिए मैं अपना यहाँ पर पासवर्ड डाल लेती हूँ। अब पासवर्ड डालने के बाद इसे हमें कंटिन्यू कर लेना है। अब देखिए हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो गया है। यहाँ पर अकाउंट डिलीट होने में कम से कम तीस दिन का समय लगेगा और आपको अगर रीएक्टिवेट करना हो तो आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड याद रखना होगा। तो अगर आपको यूज़र नेम और पासवर्ड याद रहेगा तो आप ईज़िली जो है इसे फिर से एक्टिवेट कर सकते हैं।
तो ये सारे स्टेप फॉलो करके आप भी बहुत ही ईज़िली अपने Snapchat Account को डिलीट कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना ना भूलें। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो अब मुझे दीजिए इजाज़त, अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।